हिंदी लेंग्वेज में टेक्स्ट दिया है और लेंग्वेज में टेक्सराइज में लिए नाम मंधीप है और आज की वीडियो में आपके लिए एक वर्किंग बनाई है जो कि बेसिकली आप से एक multilingual text लेगी और आपके लिए जो है रिस्पेक्टिव जो है इमेज जनरेट करके देगी जो बेसिकली यह क्या है कि text to multilingual text to image generator है और इसके पीछे जो है बैक एंड में जो है pre-trained model काम कर रहे हैं एक तो GPT-3 और diffusion वाले model जो है जो की इने जनरेशन के काम में बैसिकली यूज होते हैं आज की वीडियो में बैसिकली स्ट्रेक्टिर ऐसे रहने वाला है कि सबसे पहले मैं आपको जो है कोड का work through करवाऊंगा quick work through की कहां पर क्या है और कैसे करना है और उसके बाद जो है अगर आपको कोई question है तो आप मुझे जो है comments डाल की पूछ सकते हैं I will definitely help you तो चलिए मैं सबसे पहले आपको दिखाता हूं कि मैंने कैसी वैप बनाई है और बेसिकली यह एक वैप है अगर आप जहान से देखेंगे यह वन पेजर वैप है है इससमें आपको क्या करना है कि यहां पे जो है यहां पर ऎर यहां पर बेशट लीए आप से टेक्स्ट लेता है और यहां पे आपको जो है क्कि यह व 19 इसका जो है account का auth token देना होता और फिर आप जो इस पर generate image पर क्लिक करेंगे तो आपके लिए image generate करते हैं जैसे कि अभी आप देख भी पारे होंगे मैंने एक Hindi language में text दिया है और Hindi language में text देने के बाद मैंने इस पर click किया और मैंने जन्रेट image किया तो इसने जो है बहुत ही अच्छी image generate करके दिये तो चलिए सबसे पहले मैं आपको जो है code का walkthrough करवा देता हूं कि basically code में जो है basically कहां पर क्या-क्या चीज़े required हों तो मैं यहां पर parent folder में हूँ और parent folder में आप देख सकते हैं सबसे पहले यहां से शुरू करते हैं basic requirement.txt इसमें basically वह वाली libraries है और उनके वर्जन डिफाइंड है जो कि आपको अपनी local machine पे जो यहां पर भी आप इस पोड़ को चला होगे वहां पर आपको इंस्टॉल करने पड़ेंगे तो यह यह हां पर जो है इनके लाइबरेरी के नेम पाइफन इसको जो है आपके सारी लाइबरेरी को जो है इसलिक इस्टॉल करते हैं उसके बाद यह प्लास के लिए आपकी जो एक फाइल की requirement होती है उसमें आप बैब और दाने अपक जी यूनिकॉन और एफ पौलाई अप इए वाला है यह भी में आपको दिख़ा देता हूं एक जो है यह वाला है यहाँ पर आप जाओगे तो वो दोनों चीज़े जो है पास कर रखें यह बहुत इस टेंडर टेंपलेट है अगर आपको प्लास का आइडिया होगा तो आपको यह आपके लिए डिपिकल्ड नहीं होना चाहिए अब आज आते हैं यह आपका बेकेंड है इसमें बेसिकली सारा कोड वो है जो कि मैंने अपनी लास्ट वीडियो में भी आप लोगों को दिखाया था जो कि मैंने गूगल को लैप पे यह सेम एक्सराइज करके दिखाई थी लेकिन उसमें जो है पूरा वर्किंग प्रेंट एंड नहीं था उसम उसके बाद फ्लास का अब्जेक्ट बनाया है उसके बाद कुछ मैथर्स डिफाइन किये हैं और हर मैथर्स को मैं वन वाइवन आपको कुछी वॉक्ट्रू करवा देता हूं यह मैथर्ड है गैट ट्रांसलेशन सो बेसिकली क्योंकि यह मल्टि लिंग्वल टेक्स्ट टू अगर तो आपके मोडल आपने इतने कस्तमाइज कर रहें कि आपने लेंग्यूज में ट्रेंड रहा तो आपको इस्ट्रांसलेशन वाले पार्ड की जरूत नहीं है ठीक है तो इसमें कुछ नहीं है इसमें सिंपल यहां पर एक टेक्स्ट हम ले रहे हैं गूगल ट्रांसलेशन वाली API या उसका ऑब्जेक्ट बनाने और उसको ट्रांसलेट कर लेते हैं इंग्लीश में ठीक है और यह फिर मुझे ट्रांसलेटी टेक्स्ट दे देता है उसमें इसमें बहुत जादा कुछ भी नहीं है उसके बाद simple एक मैंने जैसे कि हमारा एक plan plan class नाइए उसमें कुछ variables हैं उनको initialize करवाया है यह variables का use जो हमें stable diffusion की pipeline से connect करने के लिए use करूआ तो इसमें basically क्या है कि इसमें simple simple चीज़े हैं seed की value define कर रखे इसमें जो है इसमें define कर रहता है कि अगर कूड़ा है तो कूड़ा को यूज करें आप CPU को यूज कीजिए यहां पर image generation का model बता रखता है कि image generation का model हमें कौन सा वाले यूज करना है prompt generation का हमने कौन सा model यूज किया उन models की ID दे रखे है image generation कितने स्टेप्स चाहिए आपको जितने ज्यादा image generation में आप स्टेप्स पर रखेंगे उतनी हाइज क्वालिटी की आपकी image generate होगी और उतना ही ज्यादा टाइम रजीगा ठीक है यहां पे जो image generate होगी उसका कितना साइज रखना चाहरे है simple simple plain plain यहां से आता है यह वाला जो और टोकन है यह वाला जो है और टोकन हमने जो पास किया है और उसको जो है हमने यहां पर यूज कर रखता है क्योंकि जब हम stable division pipeline का यूज करके फ्रॉम प्रीट्रेंड इस मैथर का यूज करते हैं यहां से हम बेसिकली प्रीट्रेंड मोडल का object करते हैं ठीक है तो उसके लिए हम यहां पर टोकन पास करना होता है क्योंकि ताकि जो है आपका यूज कर रहे हैं यहां से हमने कुछ नहीं सिंपल हमने स्टेबल डिफ्यूजन पाइपलाइन के उपर फ्रॉम प्रीट्रेंड वाला मैथर को दिया और इस मैथर में जो जो आर्गूमेंट्स यह हमने वह पास कर वाएं यह मैथर में वहीं हमें इमेंज जनरेशन वाला मॉडल कौन सा चाहिए रिवीजन कौन सी चाहिए यूजर का टोपन क्या है और डिवाइस बैसिकली आपको कूड़ा वाला यूज कर रहे हो या कौन सा यूजर है तो बैसिलिए आपको एक मॉडल का अबजेक्ट बनाकर देते कर ठीक है उसके यहां से इस मॉडल के अबजेक्ट पे यह हमें जो है इमेज जनरेट करके देदेगा और हम इमेज को रिसाइज करके वापिस रेटन कर रहे हैं ताट से अब यहां पे यह तो वह है कि जो हमने मैटर्ड डिफाइन कर दिए अब इनको API की फो में कैसे कोल करवाना है तो सब सब्सक्राइब जैसे ही आपका वाले सर्वर चलेगा तो यह इंडेक्स.stml को रेंडर करते हैं यानि कि यह होम पाथ के लिए या रूट पाथ के लिए और स्लैज जनरेट वाले पाथ के लिए कौन सम्में मैटर्ड कोल होगा यह वाला मैटर्ड कोल होगा इस में क्या कर र है वो सब्सक्राइब बने कर लाक्त कूल कर रहा होएं यहां से हम उसकी ट्रांसलेशन कोलर देटे हैं यहां से यहां सपलीट वाली जब API कोल आएगी तो हमने इसको यहां पे कोल कर रखता है तो जैसे ही हमारे पास ट्रांसलेशन आ जाती है हम ट्रांसलेशन को यह जन्रेट इमेज वाले मैं पास कर देते हैं और यहां से गैट मॉडल का मैथड यूज करके जो कि हग जिसमें हमने अगिंग टोकन पास उसके बाद मैं क्या कर रहा हूं उसके बाद जो दो лишь को मैं अपनी की एक अपर ऑन में मैंने one by one go through करवा दिया कि कौन से method क्या कर रहा है उसकी क्या functionality I hope you will be able to relate क्योंकि यह एक just walkthrough या demo purpose के लिए so that आप चीज़ों को relate कर पाए हो सकता है कि आपको कुछ डाउट आए लेकिन आप वो जो है बाद में भी जो गिट के त्रू गिट पर जाके और को आप इंसे जो है अपने questions को जो basically clear कर सकते हैं still if you have any doubt you can always drop a comment on the video उसके बाद आजाते हैं front end यूद को front end बहुत ही simple है कुछ भी नहीं है मैंने एक HTML page बनाया है उसके अंदर ही सारी चीज़े हैं तो basically मैं आपको walkthrough करवा देता हूं यह तो style tag को तो मैं नहीं cover करने वाला हूं क्योंकि style में बस मैंने styling कर रखे किस color का button है कितने size का text box है बला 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 वो सब चीज़े हैं उसके बाद यहां से हम आजाते हैं उसके बाद यहां पर script वाला code है यहां पर हम क्या कर रहे हैं कि जो भी value prompt input और और token input में होगे हम यहां पर ले ले लेते हैं response में जैसे कि मैंने आपको बताया था कि response में बैसिकली यह मुझे यहां पर response में जैसे कि आप देख आपने देखा था अगर आपने द्यान दिया तो response में मैंने दो चीज़े वेजिए एक तो प्रॉंट और एक image का path तो image का path मैं यहां पर retrieve कर लोगा यहां पर response से image का path retrieve कर लेता हूं कि मेरी image कहां पर stored है जो कि just यह पासवर्ड आप उसको पासवर्ड की form में लेना चाहते हो तो आप उसको जो है basically hide करना चाहते हो और show वाली functionality के लिए यह javascript का method लिखा हूँ है यह I think अगर आप cover करेंगे मैं देखेंगे तो आपको समझ में आ जएगा इसमें अलग से ज्यादा कुछ है नहीं मेरा main focus इसमें यह है कि जो की relative to this context of this video content है वो सारा मैं cover करूं बाकी जैसे styling बगएरा या एक आदा कोई चोटी मोटी checks है वो आप अगर आपको इतना idea है तो आप वो definitely करी ही पाए ठीक है तो simple है अब यह सारी चीज़े हो गई है अब मैं आपको जाके यहां से आपको दिखा देता हूं यहां पी जाके आ बैकन रण हो जाएगा अच्छा इसको रण करने से पहले मैं अगर आपको दिखाऊंगा यह मैंने पहले चला आता अभी मेरा जो है चल नहीं रहा है तो इससे क्या होगा कि यह आपको टेक्स्ट प्रॉंट देना जैसे इसमें दे रखता है कि इसमें नंबर मत पास करना क् पास करना है तो चलिए मैं आपको पास करके दिखाता हूं सबसे पहले उसके लिए न मैं आपको एक चीज और दिखा देता हूं कि मैं क्योंकि यह मैं इसमें यहां पर मैंने क्या किया था ठीक है तो मैं यहां से इसको पास कर देता हूं ठीक है यह मेरा टोकन कि अब मैं जैसे इक करूंगा तो बेसिकली बेकेंड में यह एप डॉट पी वाई के ऊपर कोल जाएगी और वह फिर जो मैंने अभी जस्ट स्टेप बिखाए वह सारे हों बेसिकली क्या करेगा सबसे पहले यह इसकी ट्रांसलीशन लेके आएगा इंग्लिस में फिर वह इंग्लिस टोकन को डिवाइड करेगा जीएबडी ट्री लोड्य जो हे उनको वैक्टर राइज पॉम में समझेगा कि उसकी लिए कि फिर वो एक वैक्तर रेंट करेगा फोर सेबल यूर्ट hatten करेंगे तो इसमें बहुत जिएदा लग सकते हैं इमेज जन्रेट होने में और मेरी जो इस मशीन के ओपर लोकली जो मैं करके डिखा रहा हूं इसके उपर जीपी उनी है तो इसमें जो है बेसिकली 15-20 मिनट लग सकते हैं तो लेट सी मैं तब तक बीच में वीडियो पोज कर दूँगा उसके बाद जो है जैसे ही में जन्रेट होगी मैं आपको दिखाता हूं तो यहां पर बैक एंड पर मैं आपको दिखा देता हूं यह देखिए यह डिबग पर ट्रांसलेशन जो है इसकी यह होनी चाहिए थी सम स्टूडेंट्स आर टोसिंग डियर कैप इंटू दा एयर ठीक है बट लेट सी क्या होता है तो उसके बाद यहां पर जो है अब यहां पर आप देख सकते हैं यह बैक एंड में जो है यहां पर प्रसेर शुरू आ गए यह और राइड जाइज सो जो मैंने टेक्स्ट पंजाबी टेक्स्ट यहां पर दिया था और अपना जो हजिंग चैस का वो दिया था तो उसके लिए रिस्पेक्टिवी इमेंज जो है जन्रेट हो गई है आप इसमें देख सके हैं इसमें प्रोब्लम यह है कि यहां पर जैसे पर अगर आप देखेंगे कि यहां पर सम्स्टुडेंट पांस इन दैर फूदा एर सो बैसिक्ली अधिर इस लिटल बिट ट्रीज इन देखेंगे कि यहां पर हमारा जो में इंटेट यह की और इंटेट यह की वे आर एवलुएटिग अबॉटर डेफिनेटली देर आप च की एप जन्रेट करनी है तो आप कैसे बना सकते हैं कैसे उसका बैकन लिखा जाएगा कैसे उसके फंक्शनलिटी होगी और कैसे बाकी की चीजें होगी इस वीडियो इस पर्टिकुलर अगर आप इस पर्टिकुलर कोड को अपने उसके लोकल मेशीन पर डाउनलोड करेंगे जो की आपने इता कि अगर चैसे और उसके अगर आप इसको अपने लोकल चालाने की कोशिच करेंगे तहर कि आपने एपने वीडियो स्टूडियो अगर आप विप något में तो आप विजुल स्टूडियो आपकी मशीन पर डाउनलोड डिविर्स और और जो आपके बिल्ड वी सी प्लस प्लस के जो बिल्ड टूल होते हैं वो भी आपके डाउंडोड और इस्टोल्ड है बेसिकली यह दोनों चाहिए होंगे क्योंकि जो पाइफन की लाइबरेरी जिसमें यूज हो रही है वो जो है डान दा लाइन इन सब को विंडोज मशीन के उपर यूज करते हैं तो आप इसको डाउंडोड की जिए यूज की जिए यह मुल्टिपल लैंगेज के लिए वक करेगा डेफिनेटली देरी देरी इस स्कॉप तो मेकिट बैकर तो आप इसको अपने एकोडिंगली लोकली डाउंडोड करके इसमें अगर शाहें रिकुत पूर चैंज करते हैं पूंश पोलुट पूबका सकते हैंड जोईस पूबका सकते हैंड तो तो इस वीडियोओ आप दीओन एख आप बोर शज चैंट सेटीं वीडियो और चैंट अवार्य अग्राइश की घए तो सुप्क्त अप्सक्राइब आप यह पूर्णे कर दिए लाउंए अट्यों य झालके।